चलिए अब रुक करते हैं खबरों की ओर। आपको बता दें कि श्री मुक्तसर साहिब के गांव अबुल कोटली के रहने वाले 22 साल के युवक Simranjit Singh बराड़ ने अपने हाथों से मेहनत कर जीप, मोटरसाइकिल और अन्य वाहन बनाए हैं जो बिना डीजल, बिना इंजन और बिना पेट्रोल के चलते हैं। युवक ने बताया कि ये वाहन इलेक्ट्रॉनिक बनाई गई है जो कि मोटर और बैटरी से चलते हैं। ये वाहन एक बार चार्ज करने के बाद 50 से 100 किलोमीटर तक जा सकते हैं और 50 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलते हैं।
ਮੈਨੂੰ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਤੋਂ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀਗਾ ਜੀ ਇਲੈਕਟ੍ਰਿਕ ਮਕੈਨੀਕਲ ਦਾ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਜਿੱਦਾਂ ਟੋਏ ਬਣਾਉਂਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ motorcycle, car, jeep, tractor battery 'ਤੇ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਉਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਲੱਗਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਜੇ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੈਟਰੀ 'ਤੇ ਚੱਲ ਸਕਦੀਆਂ, ਆਪਣੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕਾਰਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ। ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਉਦੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੋਚਦੇ ਰਹੇ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਐਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਫਿਊਚਰ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਚੀਜ਼ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈਗੀ ਆ। ਅੱਜ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਪੋਸੀਬਲ ਆਪਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਸਕੂਟਰੀਆਂ ਦਾ ਬੂਮ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸਕੂਟਰੀ ਬਹੁਤ ਹਲਕੀ ਹੈ ਅਤੇ ਮਹਿੰਗੀ ਆ। ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਬੈਟਰੀ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਾਥ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਚੱਲਿਆ।
तो जिन Simranjit Singh की आज हम बात कर रहे थे वो हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में जुड़ गए। Simranjit Singh जी, बहुत बहुत स्वागत है khabarfast पर आपका। सिमरनजीत, मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है? तो लगातार हम कोशिश कर रहे हैं कि Simranjit Singh से संपर्क हो सके, तकनीकी कारणों के चलते नहीं हो पा रहा है। तो आपको बता दें कि Simranjit Singh वो शख्स है जिन्होंने बिना पेट्रोल डीजल के एक ऐसे वाहन को तैयार किया है जो इलेक्ट्रॉनिक है। और खासकर आपको बता दें कि ये वाहन बिना डीजल पेट्रोल के चला करते हैं और ऐसे कई वाहन जो हैं बनाए गए हैं। इस तरह की जानकारी जो है वो मिल रही है और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि फिलहाल Simranjit Singh ने ये जीप तैयार की है जो बिना किसी पेट्रोल डीजल के चलते हैं और इलेक्ट्रॉनिक ये वाहन जो है वो बताया जा रहा है। आपको बता दें कि इस तरीके के वाहन को सरकार भी कहीं ना कहीं प्रमोट करती है और दिल्ली की अगर बात की जाए तो दिल्ली में भी इलेक्ट्रिक कई वाहन जो हैं वो चलाए जाते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सरकार इस तरीके के वाहन को प्रमोट कर रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Punjab के श्री मुक्तसर साहिब के एक गांव का रहने वाला ये शख्स है, 22 साल का ये व्यक्ति बताया जा रहा है जिसने बिना डीजल पेट्रोल के चलने वाली इस जीप को तैयार किया है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से बड़ी मेहनत के बाद, काफ़ी लंबे समय के बाद आखिरकार ये वाहन तैयार किया गया है। और आपको ये भी बता दें कि इस इलेक्ट्रिक वाहन की मदद से फ़ायदे जो बहुत सारे देखने को मिलते हैं, पर्यावरण के मद्देनज़र अगर देखा जाए तो जो पॉल्यूशन है बहुत ज़्यादा कम होगा इससे। और जिस तरीके से हम देखते हैं कि प्रदूषण इस समय बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो उस चीज़ को कम करने में भी इन वाहनों के ज़रिए काफ़ी मदद मिल सकती है। तो बिना डीजल बिना पेट्रोल के ये वाहन चलेंगे और इन्वायरमेंट फ्री जिसे हम कह सकते हैं ये सभी व्हीकल्स बनाए गए हैं। तो इस सभी वाहनों को बनाने में काफ़ी समय लगा, खर्च कम आया है और इसकी डिमांड जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा है मार्केट में। तो लोग जो है बहुत पसंद कर रहे हैं, बहुत लोग इस तरीके के वाहनों को इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि ये जो वाहन है कहीं ना कहीं पर्यावरण इको फ्रेंडली है। तो और आपको बता दें कि सिमरनजीत सिंह हमारे साथ जुड़ गए इस खास कार्यक्रम में। सिमरनजीत, बहुत बहुत स्वागत है khabarfast पर आपका। सिमरनजीत, मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? आपकी आवाज़ मेरे तक नहीं पहुंच पा रही है। लगातार हम कोशिश कर रहे हैं कि सिमरनजीत सिंह से किसी तरीके से संपर्क हो पाए, लेकिन तकनीकी कारणों के चलते संपर्क नहीं हो पा रहा है। थोड़ा प्रॉब्लम आ रही है कनेक्ट करने में, बट हम कोशिश करेंगे कि उनसे कनेक्ट कर पाए और किस तरीके से उन्होंने इस पूरे वाहन को तैयार किया है, कितना समय लगा है, इस बात की हम जानकारी उनसे लेंगे। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सिमरनजीत सिंह 22 साल के वो शख्स जिन्होंने ऐसी जीप तैयार की है जो बिना पेट्रोल और डीजल के चलती है। इसकी डिमांड जो है मार्केट में भी काफ़ी ज़्यादा है और इको फ्रेंडली हम कह सकते हैं ये वाहन जो है, क्योंकि पॉल्यूशन को कम करने में काफ़ी मदद मिलती है इन वाहन के ज़रिए। तो Punjab के श्री मुक्तसर साहिब के रहने वाले हैं सिमरनजीत सिंह। माता पिता का सहयोग मिला है इस तरीके के वाहन को बनाने में और ऐसे में सभी लोग सिमरनजीत की सराहना कर रहे हैं क्योंकि इस तरीके का वाहन जो है उन्होंने बनाया है जो कि प्रदूषण को कम करने में सबसे ज़्यादा मददगार है। तो बिना डीजल इंजन पेट्रोल के चलते हैं ये वाहन। हैरानी वाली बात है कि बिना इंजन के ये वाहन चलते हैं। हालांकि देखा नहीं जाता है कि वाहनों में इंजन ना हो, लेकिन हम देख सकते हैं कि आखिरकार इस बात को कहीं ना कहीं सच साबित कर दिखाया है सिमरनजीत सिंह ने। तो सिमरनजीत हमारे साथ जुड़ गए हैं लगातार कोशिश करने के बावजूद। सिमरनजीत, बहुत बहुत स्वागत है khabarfast पर आपका।
मैम बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी सिमरनजीत, मेरा सबसे पहले सवाल आपसे ये है कि आपने ये जीप बनाई है तो आइडिया आपको कहाँ से आया कि आपको इस तरीके का व्हीकल बनाना चाहिए?
मैम मुझे बचपन से इस चीज़ का शौक था, मैं अपने खिलौने खुद बनाता था और जैसे बचपन में मैं सोचता था कि अगर टॉय बैटरी से चल सकता है तो बड़ा व्हीकल क्यों नहीं। अगर इस विषय पे मैं काम करता आया शौक अपने शौक से हिसाब से, तो आज बड़ा व्हीकल भी बैटरी पे किया और ये मैंने एक शौक के लिए किया था अपने लिए। और जैसे ही मुझे मार्केट से अच्छा रिस्पांस मिला, मैं मार्केट में काम करने लगा।
जी, तो इस जीप को तैयार करने में आपको कितना टाइम लगा और कितना इसका कॉस्ट आया है?
पहली जीप को तैयार करने में मुझे तकरीबन 3 से 4 महीने लगे थे और अब 1 से 1.5 महीने में जीप रेडी हो जाती है। पहली जीप की कॉस्ट तो तकरीबन 4.5-5 लाख रुपए चल गई थी और अब की कॉस्ट है जो 2 लाख से स्टार्टिंग हो जाती है।
तो मार्केट की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस समय मार्केट में किस तरीके का रिस्पांस जो है वो मिल रहा है, क्योंकि हम देखते हैं कि जिस तरीके से ये इलेक्ट्रिक जो वाहन है ये बनाया गया आपकी तरफ से और कहीं ना कहीं सरकार भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है, तो वो जानना चाहेंगे आपसे।
मैम, सरकार इसको प्रमोट तो कर रही है, मार्केट से रिस्पॉन्स अच्छा मिल रहा है, लेकिन सरकार का कोई भी आदमी मेरे तक अभी तक नहीं पहुंचा, क्योंकि इस चीज़ को सरकार प्रमोट करेगी तो ज़्यादा बेस्ट होगा। लोग चाह रहे हैं इसको, ये हेल्पफुल हो रहा है लोगों के लिए काफ़ी।
जी, तो सिमरनजीत आपसे जानना चाहेंगे, जैसे कि हम देखते हैं जो पेट्रोल डीजल से चलने वाले जितने भी वाहन हैं, जितने भी व्हीकल्स हैं, उससे कितने डिफरेंट है ये वाले वाहन जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की अगर हम लोग बात करते हैं ऐसे में?
उसमें sir diesel petrol, ma'am diesel petrol की वजह जो है उसके अलावा ये साइलेंट हो जाता है, इको फ्रेंडली है, वातावरण के लिए भी सुरक्षित है और जो इसकी चलाने में लोगों के लिए आसान है बिल्कुल। इसको हैंडीकैप भी चला सकता है,
जी।
स्मूथ चलता है बिल्कुल।
और इस जीप को चार्ज करने में कितना टाइम लगता है?
इस जीप को चार्ज करने के लिए 3 से 4 घंटा टाइम लगता है। उसके बाद ये 100 किलोमीटर तक चलती है, जो मैंने 250 किलोमीटर तक तैयार की हुई है, जो मार्केट में चल रही है अभी।
जी, तो ऐसी जानकारी भी मिली है सिमरनजीत की ये बिना इंजन के बनाई गई है, ये बात सच है?
हाँ जी, हाँ जी मैम, बिना इंजन के है, ये इलेक्ट्रिक में है, इसके आगे इंजन नहीं है, डिग्गी है सामान रखने के लिए।
जी, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद Simranjit Singh, आप हमारे साथ जुड़े और कीमती वक्त आपने हमें दिया है। तो ये थे हमारे साथ Simranjit Singh, जिन्होंने बड़ी मेहनत के बाद जो है इस तरीके का जो वाहन है वो बनाया है, जो बिना पेट्रोल डीजल के और ख़ास तौर पर बिना इंजन के चलता है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये वाहन जो है पर्यावरण में जो प्रदूषण बढ़ता है उसको कम करने में मददगार साबित होता है। चलिए बढ़ते आगे, आपको बता दें कि